नमस्कार, Chanakya IAS Academy के संपादकीय विश्लेषण में आपका स्वागत है। संपादकीय से संबंधित इस वीडियो की शुरुआत करते हैं आज के इस संपादकीय के साथ, जिसका शीर्षक है हरियाणा प्राइवेट जॉब रिजर्वेशन। इस संपादकीय को लिया गया है इकोनॉमिक टाइम्स से और यह संपादकीय जीएस पेपर थर्ड के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण है। तो चलिए देखते हैं इस संपादकीय को विस्तार के साथ। इस संपादकीय का आधार क्या है? इसका आधार है Haryana state employment of local candidates bill 2020, जिसे हरियाणा विधानसभा के द्वारा पारित कर दिया गया है। और अगर इस बिल के प्रमुख प्रावधान की बात करें तो प्रमुख प्रावधान यह है कि हरियाणा राज्य में निजी क्षेत्र में कुल रोजगार का 75% सीट स्थानीय व्यक्ति के लिए आरक्षित होगा। यह प्रावधान किया गया है इस नए बिल में। अब जरा कुछ सवालों पर गौर करते हैं। क्या? तो पहला सवाल यह कि इस बिल के अंतर्गत आरक्षित क्षेत्र कौन-कौन से हैं? वैसे प्रत्येक प्रतिष्ठान, चाहे वह कंपनी हो, सोसाइटी हो, ट्रस्ट हो, सीमित देयता या साझेदार फर्म हो, जहां 10 या उससे अधिक व्यक्ति कार्यरत हैं, वह इसके अंतर्गत शामिल है। वहीं नियोक्ता को भी इसमें परिभाषित किया गया है। वह क्या? तो विनिर्माण या सेवा के उद्देश्य से 10 या अधिक कर्मचारियों को जो कार्य दे रहा है वह नियोक्ता है। तो मतलब यहां पर यह है कि वैसी प्रत्येक कंपनी जो 10 या अधिक कर्मचारियों को कार्य पर रख रही है वह कंपनी नियोक्ता कहलाती है और उसका पंजीकृत होना आवश्यक है। कंपनी अधिनियम 2013, Haryana registration and regulation of societies act 2012, limited liability partnership act 2008, Indian partnership act 1932 और वैसे प्रत्येक ट्रस्ट जो पंजीकृत हैं इंडियन ट्रस्ट एक्ट 1882 के अंतर्गत, वे सब के सब नियोक्ता की श्रेणी में आएंगे। वहीं इसका यह भी अर्थ है कि केंद्र और राज्य के स्वामित्व वाली जो प्रत्येक संस्था है वह नियोक्ता के अंतर्गत शामिल नहीं है। अब दूसरा सवाल देखते हैं। दूसरा सवाल यहां पर यह है कि स्थानीय उम्मीदवार आखिर कौन है? तो स्थानीय उम्मीदवार यहां पर यह है कि जिसके पास हरियाणा का डोमिसाइल या अधिवास प्रमाण पत्र है वह क्या माना जाएगा? वह हरियाणा का स्थानीय उम्मीदवार माना जाएगा। उसके अलावा यहां पर यह भी अनिवार्य शर्त है कि उस प्रत्येक स्थानीय उम्मीदवार को एक डेजिग्नेटेड पोर्टल पर उसको अपना पंजीकरण कराना पड़ेगा और इसी डेजिग्नेटेड पोर्टल के माध्यम से प्रत्येक नियोक्ता वह क्या करेगा कि स्थानीय उम्मीदवारों को नियुक्ति देगा, उनको रोजगार देगा।
अब एक सवाल यहां पर यह है कि क्या जितने भी कर्मचारी कार्य करेंगे निजी क्षेत्र में तो उन कुल कर्मचारियों का 75% जो पद है वह आरक्षित होगा? तो नहीं, ऐसा नहीं है। तो फिर क्या है? तो देखिए शर्त क्या है। शर्त यहां पर यह है कि नियोक्ता प्रत्येक उस पद पर जिसका सकल वेतन या सकल मजदूरी पचास हजार रुपए से कम है, उसका 75% वह स्थानीय जो उम्मीदवार हैं उनके लिए आरक्षित रखेगा। वहीं नियोक्ता को यह भी विवेकाधीन शक्तियां हैं कि वह जिले के स्तर पर स्थानीय उम्मीदवार के एक निश्चित प्रतिशत को तय करे, जो कुल पद का 10% या 10% से ज्यादा भी हो सकता है। अब फिर अगला सवाल यहां पर यह है, क्या कुछ प्रतिष्ठानों को 75% जो यह अनिवार्यता है उससे छूट भी मिल सकती है? तो मिल सकती है। कैसे? तो वैसे प्रतिष्ठान जिनके पास पर्याप्त संख्या में कुशल एवं योग्य स्थानीय उम्मीदवार की कमी है या उनके पास जितने भी स्थानीय उम्मीदवार हैं वो कुशल नहीं है या योग्यता के जो मापदंड है उसको पूरा नहीं कर पाते हैं, तो फिर उन प्रतिष्ठानों को इस 75% अनिवार्यता से छूट मिल सकती है। लेकिन इसके लिए भी एक प्रक्रिया है। प्रक्रिया यह है कि उस प्रतिष्ठान को डिप्टी कमिश्नर या उससे ऊपर के अधिकारी को आवेदन देना होगा। फिर वह अधिकारी इसकी जांच करेंगे और फिर यह अधिकारी पर निर्भर करता है कि वह इस आवेदन को स्वीकार करें या अस्वीकार करें। उसके अलावा जो डिप्टी कमिश्नर या उससे ऊपर के पद के अधिकारी हैं वह नियोक्ता को इस बात का निर्देश भी दे सकते हैं कि नियोक्ता इन स्थानीय उम्मीदवारों की कुशलता या योग्यता के लिए उनको प्रशिक्षण दें। उसके अलावा देखिए क्या प्रावधान है कि नियोक्ता को हर तीन महीने पर उस डेजिग्नेटेड पोर्टल पर जाकर कुल रोजगारों की जो संख्या जो उसने इस तीन महीने में दी है उसके पूरे आंकड़े उसको वहां पर देने पड़ेंगे और फिर उन आंकड़ों की जांच की जाएगी किसके द्वारा? सब डिविजनल ऑफिसर्स के द्वारा। और अगर कोई प्रतिष्ठान जो विधि आई है अगर उसकी अवज्ञा या अनुपालन नहीं करता है तो फिर उस पर जुर्माना लगाए जाने का भी प्रावधान इसके अंतर्गत शामिल है। अब देखिए कि कुल मिलाकर यहां पर क्या बात देखी जा रही है। कुल मिलाकर यहां पर यह बात देखी जा रही है कि औद्योगिक इकाइयों में जो रोजगार का सृजन हो रहा है उस रोजगार सृजन में स्थानीय लोगों को आरक्षण देने की बात हो रही है। तो अब हम यहां पर जरा बात यह करते हैं कि रोजगार में स्थानीय लोगों को जो आरक्षण देने की बात इससे पहले जैसे कि आंध्र प्रदेश सरकार के द्वारा की गई है और अभी हरियाणा के सरकार के द्वारा विधि लाई गई है, तो जरा हम देखते हैं, हम इसकी समीक्षा करते हैं कि यह कितना उचित और कितना अनुचित। तो समीक्षा के अंतर्गत सबसे पहले हम बात करते हैं सकारात्मक पक्ष पे। देखिए, अगर ऐसा होता है, मतलब ये कि स्थानीय लोगों को रोजगार में अगर आरक्षण दिया जाता है तो पलायन में ठहराव हो जाएगा। ना केवल राज्य के भीतर, मतलब एक राज्य के भीतर, बल्कि जो अलग-अलग राज्य हैं उन राज्यों के बीच भी पलायन जो हो रहे हैं उसमें क्या हो जाएगी, या तो कमी हो जाएगी, अगर सही ढंग से पालन किया जाए तो वह लगभग क्या हो जाएगा, रुक जाएगा। तो इससे सबसे बड़ा लाभ यह होगा कि शहरीकरण की नकारात्मकता में कमी आ जाएगी। शहरीकरण की नकारात्मकता में किस हद तक कमी आएगी, तो एक शहर पर जो जनसंख्या का अतिरिक्त भार पड़ता है उसमें कमी आ जाएगी, जो हम अमूमन दिल्ली और मुंबई जैसे शहरों में देखते हैं। उसके अलावा झुग्गियों का जो अनियंत्रित विस्तार होता है उसमें भी कमी आएगी और बड़े शहरों में जो अपराध में वृद्धि हो रही है उसमें भी कमी आ जाएगी। उसके अलावा स्थानीय स्तर पर, ध्यान दीजिएगा, स्थानीय स्तर पर ना केवल रोजगार का सृजन होगा बल्कि लोगों की कुशलता को भी बढ़ाने का प्रयास किया जाएगा। तो इससे लाभ किसको होगा? माइक्रो स्मॉल मीडियम इंटरप्राइजेस को। मतलब ये कि माइक्रो स्मॉल मीडियम इंटरप्राइजेस के लिए आवश्यक जो श्रम बल है उस श्रम बल की पर्याप्त संख्या उनको उपलब्ध हो जाएगी। और जब रोजगार प्राप्ति का विकेंद्रीकरण हो जाएगा, विकेंद्रीकरण का मतलब यहां पर यह है कि कुछ बड़े शहरों में ही रोजगार की उपलब्धता ना होकर लगभग हर एक शहर में अगर रोजगार प्राप्ति की उपलब्धता हो तो इस रोजगार प्राप्ति के विकेंद्रीकरण से रोजगार प्राप्त करने वाले लोगों की संख्या में भी वृद्धि होगी। फिर इसका लाभ क्या होगा? इसका लाभ यहां पर यह होगा कि आय प्राप्ति का विकेंद्रीकरण होगा, और अगर आय प्राप्ति का विकेंद्रीकरण होगा तो फिर आय असमानता में कमी आएगी, लोगों की आय स्थायी होगी, और अगर स्थायी आय की प्राप्ति लोगों को होती है तो फिर वित्तीय सुरक्षा में बढ़ोतरी होगी। और वित्तीय सुरक्षा में बढ़ोतरी होने का मतलब यहां पर यह है कि स्वास्थ्य और शिक्षा के स्तर में आम लोगों के जो है उसमें वृद्धि देखी जाएगी। और सबसे बड़ी बात यह है कि अगर यह होता है तो प्रत्येक राज्य स्थानीय स्तर पर रोजगार सृजन करने को राजनीतिक रूप से क्या हो जाएंगे, बाध्य हो जाएंगे। तो अब तो हमने समीक्षा के अंतर्गत इसके सकारात्मक पक्ष पर गौर किया, अब जरा हम गौर करते हैं इसकी सीमाओं पर। तो देखिए सीमाएं इसकी क्या है। पहली बात तो यह कि यह जो अवधारणा है वह ईज ऑफ डूइंग बिजनेस के विपरीत है। वह क्यों? वह इसलिए क्योंकि राज्य ने एक कानून बनाया है और उस कानून को उत्पादन इकाइयों पर थोप दिया है। उसके अलावा इस कानून को लागू कराने के लिए नौकरशाही को असीमित शक्ति दी गई है। तो इससे यह होगा कि लाल फीताशाही की प्रवृत्ति में बढ़ोतरी होगी, ब्यूरोक्रेसी की जो प्रवृत्ति उसमें और बढ़ोतरी होगी। अगर आपको याद हो तो कुछ दिन पहले के एक संपादकीय में हमने इस बात पर चर्चा की थी कि उद्यमियों के बीच जो सर्वे कराया गया था उसमें उद्यमियों ने यह माना था कि देश में औद्योगिक विकास की जो गति धीमी है उसमें कहीं ना कहीं नौकरशाही या लाल फीताशाही का अनावश्यक हस्तक्षेप है।
वहीं अगर यह देखिए कि उत्पादन इकाइयों को अगर मजबूर किया जाता है कि स्थानीय उम्मीदवार को ही उनको रोजगार पर रखना है, तो कहीं ना कहीं वह कम कुशल कामगार को कार्य पर रखने को मजबूर होंगे। और अगर उत्पादन इकाई कम कुशल कामगार को रोजगार पर रखने पर मजबूर होते हैं तो फिर इससे उनकी उत्पादकता में कमी आएगी, और अगर उत्पादन इकाई की उत्पादकता में कमी आती है तो फिर उनके लाभ में भी कमी आएगी। वहीं अगर हम बात करें प्रतिभा के स्तर पर, तो देखिए उस पर भी असर पड़ेगा। वह कैसे? वो इस प्रकार से कि अगर स्थानीय उम्मीदवार को इस बात का आश्वासन हो जाता है कि उनके समक्ष किसी प्रकार की कोई प्रतिस्पर्धा नहीं है या कोई प्रतिस्पर्धी नहीं है, तो फिर वो अपनी कार्यकुशलता में सुधार करने को इच्छुक नहीं होंगे। तो मतलब यहां पर यह है कि कहीं ना कहीं समय के साथ साथ उनमें कुशलता की कमी देखी जाएगी। दूसरी तरफ वैसे राज्य जो औद्योगिक विकास की गति में पिछड़ चुके हैं, परंतु उन राज्यों में अगर कुशल कामगार मौजूद हैं तो उनके समक्ष आर्थिक क्रियाकलाप या उनके समक्ष रोजगार उपलब्ध नहीं है, परंतु वह उन राज्यों में जाकर रोजगार प्राप्त नहीं कर सकते जहां पर औद्योगिक विकास की गति अच्छी है, परंतु वहां पर क्या स्थिति है, वहां पर रोजगार में स्थानीय उम्मीदवारों के आरक्षण के व्यवस्था की गई है। तो इससे क्या होगा कि उन कुशल कामगारों की प्रतिभा को भी उचित स्थान नहीं मिलेगा। वहीं अगर हम प्रवासी मजदूरों की बात करें तो फिर उनके समक्ष क्या स्थिति होगी, आय की समस्या उत्पन्न होगी, और आय की समस्या उत्पन्न होने के कारण वे गरीबी और भूखमरी के शिकार भी हो सकते हैं। और एक दूसरा परिणाम यह भी निकल सकता है कि अपराध में भी वृद्धि हो सकती है। और एकाएक अगर राज्यों के द्वारा इस प्रकार के अगर कानून बनाए जाते हैं तो फिर वैसे राज्य जहां पर कि औद्योगिक विकास अभी नहीं हुआ है तो उन राज्यों के समक्ष एक अनावश्यक दबाव उत्पन्न होगा और इसका परिणाम यह निकलेगा कि क्षेत्रवाद में वृद्धि होगी। एक दूसरा भी परिणाम हो सकता है, वह यह हो सकता है कि अगर राज्यों के द्वारा बलपूर्वक इन कानूनों को मानने के लिए बाध्य किया जाता है तो फिर इन राज्यों से उत्पादन इकाइयां अन्य उन राज्यों में चली जाएगी या दूसरे राज्यों में चली जाएगी जहां पर कि इस तरह की कोई बाध्यता नहीं है। अब यहां पर यह बात कही जा रही है कि गुरुग्राम में जो IT sector और IT sector से संबंधित उत्पादन इकाइयां हैं, या हो सकता है कि वह नोएडा या फिर पूना में अपनी फैक्ट्री को स्थापित कर दें। अब हम परीक्षण करते हैं इस कानून की संवैधानिक आधार पर। तो देखिए, सरकार का पक्ष यह है कि यह जो विधि है वह संवैधानिक आधार पर सही है। वह कैसे? तो अनुच्छेद 16 में जिस नियोजन में अवसर की समता की बात कही गई है वह अवसर की समता लोक नियोजन के संदर्भ में है, ना कि निजी नियोजन के संदर्भ में है। वहीं विशेषज्ञों का यह मानना है कि सरकार का पक्ष सही नहीं है। वह क्यों? वह इसलिए क्योंकि यह जो विधि है वह अनुच्छेद 14 के अंतर्गत जो समता का अधिकार लोगों को दिया गया है उसका उल्लंघन करता है। यह अनुच्छेद 15 का भी उल्लंघन है। वह कैसे?
तो वह इस प्रकार से कि अनुच्छेद 15 में यह प्रावधान है कि राज्य नागरिकों के बीच जन्म स्थान के आधार पर किसी प्रकार का कोई विभेद नहीं करेगा। साथ ही यह अनुच्छेद 19 का भी उल्लंघन है, क्योंकि अनुच्छेद 19 में यह प्रावधान है कि भारत राज्य क्षेत्र में सभी को रोजगार प्राप्त करने का अधिकार है। तो फिर इसका समाधान क्या हो? तो इसका समाधान दो प्रकार का हो सकता है, एक त्वरित समाधान और दूसरा दीर्घकालिक समाधान। त्वरित समाधान जो है उसका आधार संवैधानिक है। वह कैसे? वह इस तरीके से कि प्रत्येक राज्य की विधानसभा के द्वारा पारित इस प्रकार के विधेयक को कानून बनने के लिए राज्यपाल के हस्ताक्षर की आवश्यकता होती है। तो अब राज्यपाल क्या करे कि इस प्रकार के प्रत्येक विधेयक को राष्ट्रपति के लिए सुरक्षित रख दे। वहीं अगर दीर्घकालिक समाधान की हम बात करें तो फिर प्रत्येक राज्य अपने यहां औद्योगिक क्रियाकलाप में वृद्धि करे या औद्योगिक क्रियाकलाप वृद्धि पर जोर दे। वहीं अपने राज्य में निवेश को आकर्षित करने के उपाय अपनाए और उन राज्यों में जो कर्मचारी और मजदूर हैं उनको भी प्रशिक्षण दें। तो इन सभी कार्यों से एक ऐसे वातावरण का निर्माण होगा जिसमें कंपनी ज्यादा से ज्यादा रोजगार देने को उत्साहित होंगी, वहीं मजदूर स्वेच्छा से अपने क्षेत्र में श्रम करने को भी काफी प्रोत्साहित होगा। तो फिर किसी विधि निर्माण की बाध्यता हर एक राज्य सरकार पर नहीं होगी। तो इस प्रकार इस संपादकीय के माध्यम से हमने यह देखा कि रोजगार में स्थानीय उम्मीदवार के आरक्षण प्रावधान के क्या लाभ हैं, उसकी क्या सीमाएं हैं और इसका क्या समाधान है। अब हम बढ़ते हैं अपने दूसरे संपादकीय की ओर, जिसका शीर्षक है वॉक द टॉक. इस संपादकीय को लिया गया है द हिंदू न्यूज़पेपर से और यह संपादकीय जीएस पेपर थर्ड के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण है। देखते हैं इस संपादकीय को भी विस्तार के साथ। इस संपादकीय का आधार क्या है? इसका आधार है virtual global investor round table, जिसका आयोजन किया गया केंद्रीय वित्त मंत्रालय और राष्ट्रीय निवेश एवं अवसंरचना कोष के द्वारा। और इसकी अध्यक्षता किसने की? इसकी अध्यक्षता की प्रधानमंत्री ने। अध्यक्षता करते हुए प्रधानमंत्री ने जो बातें कही हैं, जरा देखिए वो बातें क्या हैं। प्रधानमंत्री ने बात कही है कि कोविड के विरुद्ध जो भारत का कार्य है वह काफी प्रशंसनीय रहा है और वैश्विक स्तर पर उसकी प्रशंसा भी की गई है। प्रधानमंत्री ने यह बात भी कही है कि भारत निवेशकों के निवेश के लिए एक उचित वातावरण देता है। वह कैसे? क्योंकि भारत एक लोकतांत्रिक देश है, यहां पर स्थायित्व है और सतत वृद्धि की जो अवधारणा है वह हरित अवधारणा पर टिकी हुई है, मतलब वह जो ग्रीन टेक्नोलॉजी है उस पर टिकी हुई है। उसके अलावा प्रधानमंत्री ने यह बात भी कही कि जो आत्मनिर्भरता की पहल है वह केवल एक विजन या दृष्टिकोण नहीं है, बल्कि यह भारत की आर्थिक रणनीति है। अब यहां पर यह है कि निवेशकों को आकर्षित करने के लिए प्रधानमंत्री के द्वारा जो बातें कही गई हैं, यहां पर इस बात को समझना आवश्यक है कि सरकार के जो वादे हैं और जो सरकार का जो कार्य है उसमें काफी अंतर है। वह कैसे, जरा कुछ उदाहरणों को देखिए। आवश्यक वस्तु अधिनियम 1955 में संशोधन किया गया।
और इस संशोधन का उद्देश्य क्या था? संशोधन का उद्देश्य था कि कृषकों की बाजार तक पहुंच सुनिश्चित हो, मतलब ज्यादा से ज्यादा बाजार पहुंच हो, और वहीं कृषि निर्यात में बढ़ोतरी हो। अब देखिए, हाल के दिनों में प्याज के मूल्य में वृद्धि हो गई है। जो प्याज है उसे आवश्यक वस्तु अधिनियम से बाहर कर दिया गया है, परंतु उसके बावजूद न केवल प्याज के निर्यात को रोका गया, बल्कि प्याज के भंडारण सीमा को भी तय किया गया। जो आवश्यक वस्तु अधिनियम 1955 में जो संशोधन किए गए उसके प्रावधानों के ठीक विपरीत है। अब जब यह बात हुई है तो निवेशकों के मन में यह आशंका घर करने लगी है कि सरकार के द्वारा कृषि क्षेत्र में सुधार और कृषि क्षेत्र में निवेश के लिए कृषि संबंधी जो तीन कानूनों में संशोधन किए गए हैं, क्या उनके प्रावधानों का उचित रूप से क्रियान्वयन हो पाएगा? वहीं अभी हमने क्या देखा कि हरियाणा सरकार के द्वारा एक नई विधि लाई जा रही है जिसमें यह प्रावधान है कि रोजगार में स्थानीय उम्मीदवारों के आरक्षण की व्यवस्था हो। तो अब यहां पर देखिए क्या है कि केंद्र सरकार क्या करती है कि लेबर कोड है, उस लेबर कोड में संशोधन करती है ताकि श्रम बाजार में लचीलापन रहे। वहीं राज्य की सरकार क्या कर रही है कि श्रम बाजार के लचीलेपन को समाप्त करना चाह रही है। तो अब इस प्रकार की जब विधि बनती है तो इसका विरोध करते हैं उद्योगपति, और इस प्रकार की प्रत्येक विधि नए निवेश के मार्ग में बाधा उत्पन्न करती है। अब बात करते हैं आत्मनिर्भर भारत कार्यक्रम की। तो यह कार्यक्रम भी भ्रम की स्थिति उत्पन्न कर रहा है। वह ऐसे कि सरकार यह कहती है कि आत्मनिर्भर भारत कार्यक्रम का उद्देश्य भारत को ग्लोबल वैल्यू चेन का हिस्सा बनाना है, परंतु अगर हम इसके कार्यात्मक स्वरूप पर गौर करें तो हम यह पाते हैं कि भारत सरकार इन दिनों टैरिफ बाधाओं में वृद्धि कर रही है, जिसका अर्थ है कि आयात और निर्यात शुल्क में भारत सरकार के द्वारा वृद्धि की जा रही है। वहीं जो कुछ निर्यातित वस्तुएं हैं उन निर्यातित वस्तुओं की संख्या को भी भारत सरकार सीमित कर रही है। तो यह क्या संकेत देता है? यह संकेत यह दे रहा है कि भारत आयात प्रतिस्थापन की नीति की ओर वापस हो रहा है। इसका अर्थ क्या है? इसका अर्थ यह है कि 1991 से पहले भारत की जो वैश्विक व्यापार की नीति थी वह आयात प्रतिस्थापन की ही नीति थी, जिसका उद्देश्य था आत्मनिर्भरता के साथ वृद्धि को प्राप्त करना। अब बात करते हैं वोडाफोन मामले की। तो देखिए, हमें यह पता है कि आयकर विभाग ने वोडाफोन पर 22,100 करोड़ रुपए का जो दावा किया था उसे अंतर्राष्ट्रीय मध्यस्थता न्यायाधिकरण ने खारिज कर दिया था। अब अंतर्राष्ट्रीय मध्यस्थता न्यायाधिकरण के इस फैसले के विरुद्ध भारत सरकार फिर से अपील कर सकती है। अगर बात करें वर्तमान आर्थिक स्थिति की, तो फिर आरबीआई के हालिया मौद्रिक नीति रिपोर्ट पर गौर करना आवश्यक है।
देखिए, इस रिपोर्ट के अनुसार वित्तीय वर्ष 2019-20 की दूसरी तिमाही मतलब जुलाई से सितंबर में जो निवेश है उसके स्तर में कमी देखी गई थी। और फिर जब महामारी आई, मतलब कोरोना महामारी का प्रवेश हुआ, तो यह जो निवेश का स्तर है उसमें और कमी देखी गई। मतलब ये कि निवेश को बुरे तरीके से प्रभावित किया कोरोना महामारी ने। वहीं अगर स्थायी निवेश की हम बात करें तो चालू वित्त वर्ष मतलब 2020-21 के प्रथम तिमाही में स्थायी निवेश में भी कमी देखी गई है। स्थायी निवेश का अर्थ क्या है? मशीनरी और प्लांट में निवेश। अब आगे क्या स्थिति है? तो आगे अनिश्चितता की स्थिति बनी हुई है। वह कैसे? तो वह ऐसे कि उपभोग मांग में कमी है। अगर उत्पादन इकाइयों की बात करें तो उत्पादन इकाइयां अपनी पूरी क्षमता से अपनी उत्पादन क्षमता का प्रयोग नहीं कर रही है और उत्पादन इकाई के पास पूंजी की कमी है। पूंजी की कमी के कारण उनके द्वारा जो निवेश है उस निवेश के स्तर में भी कमी है। और अगर अर्थव्यवस्था में निवेश के स्तर में कमी होती है तो फिर इस कमी को कौन पूरा करती है? सरकार। सरकार के समक्ष कैसी स्थिति है? तो सरकार के राजकोषीय घाटे में वृद्धि हो रही है और सरकार की जो आय है उस आय में कमी हो रही है। सीमा पर तनाव की स्थिति है और कोरोना महामारी के रूप में स्वास्थ्य संकट सरकार के समक्ष उपस्थित है। वहीं अगर हम चालू वित्त वर्ष में अगर उसके आरंभिक पांच महीने में एफडीआई प्रवाह पर गौर करें तो हम यह पाते हैं कि शुरुआत के पांच महीने में एफडीआई प्रवाह में तेरह प्रतिशत की वृद्धि देखी गई। तो इसका अर्थ यहां पर यह लगाया जा सकता है कि वैश्विक निवेशक समुदाय को भारतीय अर्थव्यवस्था पर भरोसा है, परंतु ऐसा नहीं है। वह इसलिए क्योंकि यह जो तेरह प्रतिशत एफडीआई प्रवाह में वृद्धि चालू वित्त वर्ष के प्रारंभिक पांच महीनों में हुई है, उसका तीन चौथाई निवेश मतलब 27 बिलियन डॉलर वह एक टेलीकॉम कंपनी के शेयर अधिग्रहण में हुआ है। तो मतलब यहां पर यह है कि अगर इस प्रकार का निवेश होता है तो इस प्रकार का निवेश रोजगार सृजन में कभी भी सहायक सिद्ध नहीं हो सकता। तो मतलब यहां पर यह है कि निवेशक चाहे वो घरेलू हो या विदेशी हो, वो हमेशा निवेश इस आधार पर करते हैं कि जो सरकार है, सरकार का कार्य किस रूप में है। तो प्रधानमंत्री यह सुनिश्चित करें कि सरकार की जो कथनी है और जो सरकार की करनी है उसमें किसी प्रकार का कोई अंतर ना हो। इस प्रकार हमने इस संपादकीय के माध्यम से इस बात पर चर्चा की कि निवेश में वृद्धि के लिए यह आवश्यक है कि सरकार पूर्व घोषित अपनी नीतियों का क्रियान्वयन सही रूप में करें ताकि निवेशकों का भरोसा भारत के प्रति वास्तविक रूप में जगे। देखते हैं यह प्रश्न। प्रश्न है कि रोजगार में स्थानीय उम्मीदवारों के लिए आरक्षण पर अपने मत को स्पष्ट करें। इस प्रकार हमने आज दो संपादकीय पर चर्चा की। इसके साथ इस वीडियो को यहीं विराम देते हैं। फिर मिलेंगे नई जानकारी के साथ। नमस्कार।
Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.